नमस्कार, ये कहानी आइंस्टाइन और हिटलर के बारे में है। सन 1934 में जर्मनी के राष्ट्रपति हिंडेनबर्ग की मौत हो गई, जिसके बाद वहाँ प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति पद एक कर दिया गया। अब हिटलर जर्मनी का तानाशाह बन गया। तानाशाह बनते ही उसने जर्मन संसद भंग कर दी और साम्यवादी दलों को गैर कानूनी घोषित कर दिया। इसके साथ ही देश की जनता से हिटलर ने स्वावलंबी बनने का आह्वान किया। उस वक्त वैज्ञानिक आइंस्टाइन विदेश में थे। विभिन्न विश्वविद्यालयों में उनको बुलाया जाता, जहाँ वो अपने सिद्धांतों पर व्याख्यान देते। छात्रों और शिक्षकों के बीच उन्हें सुनने की होड़ लगी रहती। इन व्याख्यानों में वो इस बात पर जोर देते कि सत्य अपरिवर्तनशील है। इस बीच जर्मनी में स्थितियाँ बदलती जा रही थीं। उन्हें अंदाजा हो गया था कि अब उनका जर्मनी में रहना कठिन हो जाएगा। पहले वो जर्मनी के राजदूत से मिले, फिर उन्होंने जर्मनी वापस न लौटने का फैसला किया। इस फैसले की घोषणा करते हुए आइंस्टाइन ने कहा, जर्मनी मेरे लिए ऐसी जगह रही है जहाँ राजनीतिक स्वतंत्रता, सहिष्णुता है और जहाँ कानून के सामने सभी नागरिक समान हैं। जर्मनी में अब मैं नहीं रह सकता, क्योंकि वहाँ अब इस तरह के हालात नहीं हैं। उधर हिटलर ने देश की सारी शक्तियाँ अपने हाथ में ले ली थीं और खुद को सर्वोच्च न्यायाधीश भी घोषित कर दिया। हिटलर की पुलिस आइंस्टाइन के पीछे पड़ चुकी थी। उनके कापुथ गाँव वाले घर पर छापा मारा गया। वहाँ उनके सारे कागजात, पत्र वगैरह में आग लगा दी गई। आइंस्टाइन के सापेक्षता के सिद्धांत से संबंधित कई लेखों को तो सार्वजनिक रूप से जलाया गया। इसके बावजूद जर्मनी के विश्वविद्यालयों में आइंस्टाइन का सापेक्षता का सिद्धांत पढ़ाया जाता रहा। बस उसमें से आइंस्टाइन और सापेक्षता का नाम हटा दिया गया। तानाशाह ने सापेक्षता के सिद्धांत के जनक का नाम बदला, सिद्धांत का भी नाम बदला, लेकिन वो सिद्धांत को नहीं बदल पाया। सापेक्षता के सत्य के सामने तानाशाह हार गया।